हेलो एवरीवन, इस केस का नाम है the Delhi Clothes and General Mills Company Limited versus Workman. ये 1967 का केस है। इस केस में डिस्प्यूट राइज होता है अगेन, और यहाँ पे जो एक तरफ दिल्ली क्लोथ्स मिल और उनके Workmen के बीच में डिस्प्यूट होता है, तो दूसरी तरफ यहाँ पे स्वतंत्र भारत मिल्स एंड उनके Workmen के बीच में यहाँ पे डिस्प्यूट राइज होता है। सबसे पहले डीसीएम यानी कि Delhi Clothes मिल, इनके, अ, इनके केस में क्या होता है कि जो Workmen होते हैं वो स्ट्राइक कर देते हैं, जिसके रिजल्ट में यहाँ पे जो मैनेजमेंट होता है वो लॉकआउट डिक्लेयर कर देता है। और इनको एक तरह से सिंपैथी देने के लिए यहाँ पे जो एसबीएम, अगर मैं एसबीएम कह रही हूँ तो that is यहाँ पे स्वतंत्र भारत मिल्स, यहाँ पे स्वतंत्र भारत मिल्स के जो, अ, वर्कर्स होते हैं वो एक तरह से सिक, अ, यहाँ पे डाउन स्ट्राइक कर देते हैं, तो जिसकी वजह से ये बिल्कुल स्ट्राइक के जैसा ही होता है, यहाँ पे डिस्प्यूट राइज होता है। तो डिस्प्यूट यहाँ पे दो अलग-अलग जगह राइज होता है। तो इस केस में क्या होता है, अगेन, अ, कॉन्सिलेशन ऑफिसर जो होते हैं वो आते हैं, तो जब ये मैटर नहीं सुलझता तो वो फेलियर रिपोर्ट सेंड कर देते हैं गवर्नमेंट को, आगे सेंड कर देते हैं। तो जो दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन के गवर्नमेंट को वो सेंड करते हैं, वो यहाँ पे इस पूरे मैटर को एडजुडिकेशन के लिए ट्रिब्यूनल के पास भेज देते हैं और यहाँ पे कुछ चीज़ें चेक करने के लिए कहते हैं। यहाँ पे गवर्नमेंट ट्रिब्यूनल को कुछ टर्म्स को देखने के लिए कहता है, अ, कहते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे दो क्वेश्चंस जो होते हैं जो ट्रिब्यूनल को चेक करने होते हैं, जो कि ये है कि क्या जो स्ट्राइक हुई थी, स्ट्राइक और लॉकआउट जो डिक्लेयर किया गया था डीसीएम Delhi Clothes मिल्स में, वो जस्टिफाइड था, लीगल था या नहीं, और यहाँ पे जो Workmen हैं वो उस टाइम पीरियड में वेजेस के लिए इंटाइटल हैं या नहीं, जितने टाइम पीरियड में लॉकआउट लगा था क्या उसके लिए इंटाइटल हैं या नहीं। और दूसरी चीज़ यहाँ पे वो ये कहते हैं कि जो सिट डाउन स्ट्राइक हुई थी यहाँ पे एसडीएम में यानी कि स्वतंत्र भारत मिल्स में, क्या वो जस्टिफाइड थी, ये लीगल थी या नहीं, और क्या वहाँ के जो वर्क, अ, Workmen थे वो इसके लिए वेजेस के लिए इंटाइटल थे या नहीं थे। तो इसके साथ ही यहाँ पे इन चीज़ों को देखने के लिए ट्रिब्यूनल कहती है और ट्रिब्यूनल इन्हीं चीज़ों को देखता है। तो इसके रिगार्डिंग में यहाँ पे जो मैनेजमेंट है उसको ये कहता है कि ट्रिब्यूनल में जो, अ, जो क्वेश्चन जाने चाहिए वो ये है कि स्ट्राइक की लीगैलिटी चेक करने के लिए कहा जाना चाहिए उसे, ना कि ये चेक करने के लिए कि क्या वेजेस मिलने चाहिए या नहीं मिलने चाहिए। ये सब चीज़ें चेक करना ज़रूरी नहीं है। तो इसके, अ, इसके रेफरेंस में यहाँ पर जो Workmen वर्कर्स होते हैं उनका ये कहना होता है कि जो डीसीएम में तो स्ट्राइक कोई हुई नहीं थी, तो इस तरह से ये डिस्प्यूट्स यहाँ पे दोनों की अपनी अपनी कंटेंशंस होती हैं और दूसरी तरफ गवर्नमेंट जो है वो ट्रिब्यूनल को कुछ टर्म्स चेक करने के लिए बोलती है। तो ये इन सब बातों के बीच में एक जो इशू सामने आता है वो ये सामने आता है कि क्या ट्रिब्यूनल जो है वो उन चीज़ों को मानने के लिए बाउंड है जो उससे गवर्नमेंट ने कही है, यानी कि गवर्नमेंट अगर उसे कोई ऑर्डर दे रही है तो क्या उसे वो मानना होगा, यानी कि with the decision of the tribunal was according to the provision of this act, इस एक्ट में जो प्रोविजंस हैं उसके ही अंडर में काम करेगा या नहीं। तो सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे बेशक जो है वो एग्री होती है ट्रिब्यूनल के डिसीजन से और वो ये कहती है कि अगर हम सेक्शन टेन क्लॉज फोर को देखते हैं तो यहाँ पे ट्रिब्यूनल जो है वो एडजुडिकेशन तो कन्फाइन करेगा ही और उसके साथ ही यहाँ पे वो डिस्प्यूट को रेफ़र करेगा, मैटर को रेफ़र करेगा जो भी यहाँ पे हैं। और यहाँ पे ये Workmen के ऊपर, Workmen पे नहीं है कि वो क्वेश्चन डिसाइड करे या उसका जो भी एग्जिस्टेंस है स्ट्राइक का वो डिसाइड करे, और ये सबको बता के डिसाइड नहीं करेगा ट्रिब्यूनल। और it's also not open for the management, management के लिए भी ओपन नहीं है कि वो इस चीज़ को डेनी कर दें, डिक्लेरेशन को, लॉकआउट को डेनी कर दें। और इसके साथ ही यहाँ पे ये दोनों पार्टीज़ के लिए एक है ऑप्शन होता है, आ, एक क्या है कि ओपन होता है दोनों के लिए कि वो क्या कर सके, अपने डिस्प्यूट को दिखाएं, जो डिस्प्यूट जो है वो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट में जाना है या नहीं जाना है उसको यहाँ पे दिखा सकते हैं। तो इस केस में यही होता है कि इंडस्ट्रियल वही काम करेगी जो इसे एक्ट में आ, कहा गया है और एक्ट में जो भी काम कहा गया है वो गवर्नमेंट इंडस्ट्रियल को इंस्ट्रक्ट करेगी। तो इस केस में यही हेल्ड होता है। Thank you.